हमारे भारत देश की राजधानी दिल्ली में इतने सारे रहस्य चुपे हुए हैं जिनकी कलपना आप कभी नहीं कर सकते लेकिन आज इस वीडियो में हम उन राजनितिक रहस्यों की बारे में बात नहीं करेंगे आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन धार्मिक रहस्यों की जिनके बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है हम बात करेंगे एक ऐसे मंदिर की जिसका संभंद सीधा भगवान श्री कृष्ण से है और भगवान श्री कृष्ण की बेहन alumin योग मया जिनके बारे में यह कहा जाता है कि अपने इनके सच्चे दिल से दर्शन कर लिये तो आप रातो रात अमीर बन सकते हो ये सुनने में आपको थोड़ा जीब लगेगा लेकिन इस वीडियो के अंत तक आपको चीजे समझ में आ जाईगी कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ और ये चीज आपको जानकर हैरानी होगी कि ये दिल्ली के 29 ऐसे मंदिरों में से एक है जो मुगल के समय तोड़ दिये गए थे लेकिन ये एक मात्र ऐसा मंदिर था जो आज भी बचा हुआ है नमस्कार दोस्तों मैं आकाश पटेल और आज इस वीडियो में हम दिल्ली के योग माया मंदिर की बात करने वाले हैं ये मंदिर वाकई में बहुत ही चमतकारी है और कम लोगों को इस मंदिर के बारे में पता होता है यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे शेयर कीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दिल्ली के कुतम मिनार के बारे में तो आप सभी लोगों ने सुना होगा और हमारा सफर भी शुरू होता है उसी कुतम मिनार से दिल्ली के कुतम मिनार से तकरीबन एक किलोमेटर आगे आपको एक तंग गली मिलेगी तंग गली मतलब एक छोटी सी गली मिलेगी जिसके सामने द्वार पर लिखा होगा योग माया सिद्ध पीट और उस द्वार से आप जैसे ही अंदर परवेश करेंगे तो आपको ये देवी के दर्शन होंगे तो आपको ये चीज समझ में आएगी कि यहां पर आपको देवी की प्रतिमा के दर्शन नहीं होंगे सिर्फ एक छोटी सी पत्थर की मूरती आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगी लेकिन उस पत्थर की मूरती की एक खास बात होती है कि प्रत मान से ही इन्होंने चमतकारिक रूप से भविश्य वानी की थी कि तु मुझे मारने आया है लेकिन तुझे मारने वाला इस दमीन पर या इस धर्ती पर पैदा हो चुका है। और पत्थर पर पटक कर मारने की कोशिश की तो ये कन्या देवी के रूप में प्रकट हो गई। और एक भविश्य बानी हुई कि तु क्या मुझे मारेगा तुझे मारने वाला आज प्रकट हो चुका है या जन्म ले चुका है। इसी तरीके से देवी का शिर यहीं रहे गया और आकाश मारग से धड़ विंद्याचल की तरब पहुँच गया। कुछ पौराणी गरंतों से हमें ये भी देखने के लिए मिलता है कि भगवान श्री कृष्ण ने पिंडी के रूप में महामाया मंदिर की या महामाया देवी की स्थापना इस जगे पर करी थी। और सब उसे पहले भगवान ब्रह्मा जी ने इस जगे पर आकर महामाया देवी की पूजा की थी। और इस वीडियो की सबसे इंटरस्टिंग चीज में आपको बताने वाला हूँ कि मुगलों के समय दिली के 29 हिंदू मंदूरों को तोड़ा गया था और जब इस मंदिर के पास मु ये चीज भी देखने के लिए मिलती है कि मिर्जा जहागीर जो मुगल शाशक था उसकी जब तव्यत खराब होई तो उनकी पतनी ने यहाँ पर आकर प्रार्तना की थी। और ऐसा कहा जाता है कि देवी की चमतकारिक शक्तियों से उसकी तव्यत एकदम ठीक हो गई थी। च एकांशना और महामाया और महामाया देवी को नारायनी भी कहा गया है जो बैभव परंपरा में संपन्न है और देवी महामाया भगवान विश्नु की माया शक्तियों में सबसे मुख्य रूप से पहले नंबर पर कार्य करती हैं और पुराणों में ये भी कहा जाता है कि तो आप कभी भी धन धानय से कमी नहीं रहेगी, या आप के पास कभी भी कोई भी चीजों की परिशानिया नहीं होगी, अब आप मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आप कभी दिल्ली गए है, तो आपने महा माया मंदल की दर्शन किये हैं, या महा माया के बारे में इतनी सारी चीज़े आपको पहले से पता थी कमेंट करके जरूर बताईएगा यदि आपने इस वीडियो को यहां तक देखा है तो उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा कुछ ऐसी ही वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं धन्यवाद